हेलो दोस्तों, मैं हूं आपके दोस्त और होस्ट भाग्यश्री। INBCN news के बॉलीवुड गॉसिप में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं फिल्म जगत की कुछ हॉट खबरें। सलमान खान प्रोडक्शन के पिक्चर पाठशाला इवेंट को अटेंड करने पहुंचे सलमान खान की फैमिली और Katrina Kaif.
Salman Khan production picture Pathshala में ढेरों सारी शॉर्ट्स फिल्में बनेंगे किड्स के ऊपर, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट स्टेट के बच्चे शॉर्ट फिल्म बनाकर लोगों के सामने प्रेजेंट करेंगे। इस मौके पर आज मुंबई में कुछ एक शॉर्ट फिल्में दिखाई गई और सभी बच्चों को भी बुलाया गया और सभी बहुत एक्साइटेड लगे। सलमान खान फैमिली, Arbaz Khan, Sohail Khan, Salim Khan, Alvira Atul Agnihotri सभी प्रेजेंट हुए थे और सभी बहुत ही एक्साइटेड लग रहे थे। हम आपको बता दें कि सभी ने अपने हाथों से बच्चों को फेलिसिटेट किया और अपने हाथों से अवार्ड भी दिया और बहुत ही प्रिविलेज मोमेंट था इन बच्चों के लिए। बच्चों को अपने हाथों से अवार्ड देने के लिए Katrina Kaif भी यहाँ पर प्रेजेंट हुई थी और Katrina Kaif भी बहुत एक्साइटेड लगी।
अपकमिंग फिल्म हैक के स्टार कास्ट ने फिल्म के बारे में मीडिया से की कुछ खास बातचीत।
फिल्म हैक 7 Feb को रिलीज होने वाली है और इस मौके पर फिल्म के स्टार कास्ट HINA KHAN, ROHAN SHAH और डायरेक्टर VIKRAM BHATT ने आज मुंबई में मीडिया से बातें की और बताया कि बहुत ही एक्साइटेड है अपने फिल्म के ट्रेलर को लेकर, क्योंकि इनकी फिल्म के ट्रेलर और गाने दोनों ही लोगों को बहुत ही पसंद आ रहे हैं। हम आपको बता दें कि HINA KHAN की ये डेब्यूट फिल्म है, इसे लेकर HINA KHAN बहुत ही एक्साइटेड है। रोहन इस फिल्म में एक हैकर है जो कि HINA KHAN का सोशल मीडिया ही हैक कर लेता है और साथ ही उन्हें बहुत ही परेशान करते नजर आता है। उन्होंने शूटिंग पर अपना अपना एक्सपीरियंस शेयर किया और VIKRAM BHATT ने बताया कि मैं बहुत ही क्लियर था कि मुझे HINA KHAN को कास्ट करना है। अब जब लोगों को ट्रेलर भी बहुत पसंद आ रहा है तो अब हमें फिल्म रिलीज होने का बेसब्री से इंतजार है।
I would thank God first of all and I want to thank the viewers जो इतना अच्छा फीडबैक दे रहे हैं, इतना इतना ज़्यादा ट्रेलर उनको इंट्रीगिंग लग रहा है कि एवरीबडी is waiting कि फिल्म कब आएगी, क्योंकि काफ़ी रिलेटेबल इशू है, जो टॉपिक है, जो सब्जेक्ट है जिस पर हमने फिल्म बनाई है, जिस पर ज़्यादा चर्चा नहीं होती है, ज़्यादा बात नहीं होती है, बट it happens. But हम हमेशा कोशिश करते हैं कि दो लोगों के बीच वो बंद दरवाजे के पीछे ही बात रहे और बाहर उसके बारे में कोई जिक्र ना करे, ना वो खुद जिक्र करना चाहते हैं। So we wanted to bring this up और इस ट्रेलर को पसंद किया गया। Music definitely like always, इनका म्यूज़िक बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, तो इसलिए गाने भी बहुत, पहला गाना भी ट्रेंड किया। It is almost hit more than 6 million views and our trailer was trending for 5 days. <clears throat> Like it's huge.
So I don't know what to say. मैंने कभी ये सब एक्सपेक्ट ही नहीं किया था। मुझे ये भी नहीं पता था कि ट्रेंड करना, मुझे ये पता था कि ट्रेंड करना is good, but I didn't know that if you trend for so many days it's fab. Like I got to know from Zee people, since our film is with Zee Studios, I got to know that Manikarnika trended for 3 days consecutively. So I was like, okay, good. मैं चाहती हूँ हमारी फिल्म भी 3 days trend करे, and it trended for 5 days. So I was like, my God, I think God has really been kind to me. And all I want is now, हमारे गाने ट्रेंड किए, पहला गाना भी, दूसरा गाना भी ट्रेंड करा, it's trending on 3 right now. And we like, हमने दोपहर में आज गाना रिलीज़ किया है, it has already hit more than a million in terms of views. So we are getting tremendous response on social media. I think that is because people are relating to the subject. आप गाना भी देख रहे हो तो गाने में भी सैम के साथ क्या हो रहा है, वो स्टॉकर क्या कर रहा है, लोगों को ये देखने में दिलचस्पी है। <clears throat> इसलिए शायद गानों के भी व्यूज़ इतने ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो अब जब फिल्म आएगी तो we have fingers crossed, let's hope that people go to the theatres. क्या है ना, यूट्यूब पे होता है तो फटाफट मोबाइल पे चला देते हैं और देख लेते हैं वो, लेकिन वो एफर्ट करके, पैसे खर्च करके थिएटर तक जाना, वो एक अलग कहानी है। तो मैं चाहती हूँ वो हो। तो अगर हमारी फिल्म अच्छी हुई, अगर माउथ पब्लिसिटी भी हुई, हालांकि हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम लोगों तक पहुंचाएं कि बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है, आप ज़रूर देखें, पर उसके अलावा भी अगर कुछ लोग भी देखें, उनको अच्छी लगी, तो क्या होता है ना, कभी-कभी एक फिल्म की माउथ पब्लिसिटी इतनी हो जाती है कि नहीं भाई जाके देखो, अच्छी फिल्म है। So let's hope for the best.
ये फिल्म में ऐसा हुआ कि फिल्म की कहानी लिखी गई थी हीना और रोहन क्योंकि करेक्ट थे फिल्म के लिए, उनकी कास्टिंग करेक्ट थी, लेकिन ये ऐसी फिल्म है जो सेट पे मैंने बहुत राइटिंग की है इस फिल्म की ऑल्सो, क्योंकि इतने सच्चे मुद्दे पे ये फिल्म बनाई है और इतने प्रेजेंट डे प्रॉब्लम पे पिक्चर बनी है कि हर रोज़ कुछ ना कुछ हमको सूझता था। कभी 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 news आ जाता है, कभी इसके साथ फ्रॉड हो गया, कभी उसके साथ फ्रॉड हो गया, कभी वो हैक्ड हो गया, और उनके कुछ बयान, लोगों के बयान, लोगों की बातें, हर रोज़ कुछ ना कुछ ऐड होता था इसमें। और जब करंट इशू पे पिक्चर बनती है तो होता ही ऐसा है कि आपको हर रोज़ कोई ना कोई नया ख़जाना मिलता है और आपकी ये भूख है कि जितना हो सके आप फिल्म में डालें।
तो इस फिल्म को बनाना वैसे चैलेंजिंग भी था क्योंकि टेक्नोलॉजी बहुत है, स्पेशल इफ़ेक्ट्स हैं, और सबसे ज़्यादा बड़ा चैलेंज ये था कि इतने कॉम्प्लिकेटेड चीज़ जो टेक्नोलॉजी है उसे सादगी से कैसे पेश करें कि लोग समझ सके, कि लोग कंफ्यूज ना हो जाए कि यार ये सब क्या है, कंप्यूटर वम्प्यूटर हमको समझ में नहीं आता। इसलिए ऐसा रखा है हमने कि भाई कोई भी समझ सके। कि डिफ़िकल्ट है, हाँ, मतलब एक मुश्किल चीज़ को हमने इजी कर दिया।
वो I think सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो सकता है। मैं काफ़ी I feel blessed कि इतना ओवरवेलमिंग एक्सपीरियंस है एक्चुअली। हम लोग डेफिनेटली अच्छा रिस्पॉन्स एक्सपेक्ट कर रहे थे, बट ये उससे भी ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स है जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। एंड और ज़्यादा एक्साइटमेंट आती है कि जब फिल्म रिलीज़ होगी तो कितना प्यार मिलेगा, क्योंकि as I would agree everything what sir said कि छोटी बड़ी फिल्म से ज़्यादा अच्छी बुरी फिल्म को अब ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिलता है। एंड इतना प्यार, इतना कमेंट्स अगर आप देखोगे, most of the comments are just positive comments. इतना प्यार मिला है कमेंट्स में, लाइक्स डिसलाइक जो होता है सब कुछ, जितने भी तरीके से लोग व्हाट्सएप पे शेयर कर रहे हैं हर जगह। मुझे कहीं पे भी लोग मिलते हैं, सब लोग आके बोलते हैं कि आपके ट्रेलर से ही हम डर चुके हैं आपसे, पिक्चर में पता नहीं क्या होगा। And it is just amazing कि जो रिस्पॉन्स हमें मिल रहा है। तो I am quite excited कि जब फिल्म रिलीज़ होगी तो क्या होगा।
कोरियोग्राफर गणेश आचार्य की एफआईआर दर्ज करने पुलिस स्टेशन पहुंची दिव्या।
दिव्या का कहना है कि कई सालों पहले जब गणेश आचार्य ने मुझे अश्लील पिक्चर दिखाने की कोशिश की थी और मैंने तब अपने परिवार का सोचकर कुछ भी नहीं कहा था, लेकिन आज जो मेरी बेइज्जती पब्लिक के सामने की गई है, मैं आज उन्हें नहीं छोड़ूंगी और अपने कदम पीछे नहीं लूंगी। इसी के साथ दिव्या ने गणेश पर कुछ गैम्बलर, चोर, मोरॉन जैसे गंभीर शब्दों का उपयोग भी किया और कहा कि सरोज खान ने भी उनके ऊपर जो आरोप लगा है वो बिल्कुल सच है। इस मामले में बात करते हुए जब हमने दिव्या से उनके फैमिली के सपोर्ट के बारे में पूछा तो दिव्या रो पड़ी और कहा कि उनको सपोर्ट नहीं है और वो इन सारी बातों से खुश भी नहीं है। पर मैंने फिर भी गणेश की वो अश्लील फिल्म वाली बात एफआईआर में दर्ज नहीं की है। मैं बस इतना चाहती हूँ कि उसे इस इंडस्ट्री में कोई काम ना मिले और उस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाए।
सरोज जी को मैंने कहा कि अभी 26 जैन को AGM है, SGM है, तो वहाँ पे आके वहाँ पे मुझे प्लीज़ आप थोड़ा सा सपोर्ट करना, आप मेरी बात करना, मुझे कैसे भी करके मुझे मेरा नॉन कॉपरेशन हटाना है और मुझे काम करना है। तो उन्होंने कहा कि अच्छा ठीक है, मैं तुम्हारा मुद्दा उठाऊंगी वहाँ पे, तुम आ जाना। मैंने बोला देखो मेरा नॉन कॉपरेशन लगा हुआ है, मैं I can't enter the hall, मैं अंदर नहीं जा सकती। तो उन्होंने कहा कि तुम आ जाना, बोलना कि मैंने बुलाया है। तो उस चीज़ की वजह से मैं उस दिन गई थी वहाँ पे। और जब मैं वहाँ पे 1 बजे पहुँची तो मुझे किसी ने कहा कि सरोज जी नहीं आए क्योंकि वो बीमार है। तो मैंने कहा ठीक है, तो फिर मैं वहीं पे वेट कर रही थी क्योंकि 2-3 लोग मेरे फ्रेंड्स, मेरे कलीग्स थे वहाँ पे अंदर जो मेरे इस टॉपिक को उठाने वाले थे, और उन्होंने वहाँ पे ये टॉपिक उठाया भी। तो उनको क्या कहा कहते हैं कि ये एनी अदर टॉपिक में हम लोग लेंगे, which was after the lunch. तो जब 3:30 बजे लंच हुआ, 3:30 बजे लंच ब्रेक हुआ, तो I was standing out only. Jayashree आती है चल के, उसके पीछे आते गणेश आचार्य चल के, और जयश्री चिल्लाते हुए आ रही है मेरा नाम, और मेरे को वहाँ पे बोलती है तू क्या कर रही है यहाँ पे, यहाँ से निकल। मैंने बोला तू who are you to tell me this. और वो एकदम गंदे लैंग्वेज में, लाइक वो एक झोपड़पट्टी वाले बात करते ना, वैसे लैंग्वेज में वो बात कर रही थी। और बहुत सारे लोग खड़े थे सीनियर्स वहाँ पे। और उसके बाद में वो गणेश आचार्य स्टार्ट हो गया, वो बोलता है तू क्या कर रही है यहाँ पे, तेरे को तो सस्पेंड किया है ना, तू यहाँ पे क्या कर रही है। मैंने बोला मैं अपना पॉइंट रखने आई हूँ, मेरा जो नॉन कॉपरेशन हुआ है, मुझे चाहिए कि मुझे नॉन कॉपरेशन हटाया जाए और मैं काम करूँ। तो उसको गुस्सा आ गया, उसको लगा कि अभी ये सारी चीज़ें वहाँ पे बोल देगी, और मैं उनके बारे में हमेशा सच बोलते हैं, तो उनको लगा कि माइक में भी अंदर बोलूँगी। तो उन्होंने क्या कराया, लंच ब्रेक के बाद जो टॉपिक निकालने वाले थे, उनको लगा मैं अंदर जाऊंगी, रेस होगा ये सब चीज़ें। तो लंच ब्रेक में तो पहली बात तो वो खुद ही भाग गए, और वो भाग गए, और वहाँ पे खड़े खड़े उनको इन लोग को इंस्ट्रक्शन देते हैं जयश्री और प्रीति को कि इसको मार और मार के भगाओ इधर से। तो वो लोग दोनों लड़कियों ने मेरे पे हाथापाई की, हाथ से भी पैर से भी वो लोग ने मेरे को मारा वहाँ पे पब्लिकली, और गंदे गंदे गालियाँ भी दी।
बिग गोल्डन वॉइस सीजन 7 के लॉन्च पर पहुंचे हिमेश रेशमिया।
बॉलीवुड के playback singer, music composer, actor और प्रोड्यूसर हिमेश रेशमिया आज बिग गोल्डन वॉइस सीजन 7 के लॉन्च पर बिग एफएम के ऑफिस में पहुंचे थे। इस लॉन्च के मौके पर उन्होंने इस शो के बारे में खुलकर बातें की। इस खास मौके पर केक कट कर सेलिब्रेट किया। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने बताया कि कैसे आप इस शो में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और उन्होंने शो के फॉर्मेट के बारे में भी बताया। इस शो में हिमेश रेशमिया जजिंग के साथ मेंटरिंग भी कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि बॉलीवुड में उन्हें सलमान खान ने ब्रेक दिया था, साथ ही साथ उन्होंने अपना और सलमान खान का बॉन्डिंग भी शेयर किया।
मुझे एक टैलेंट शोज़ में या कहीं पे भी मुझे एक ऐसी आवाज़ की हमेशा ज़रूरत होती है जिसे मैं यूटिलाइज़ कर सकूं अपने फिल्मी गानों में या कोई भी गानों में। और एक अच्छी आवाज़ जब आपको मिलती है तो वो आपके कॉम्पोजिशन को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाती है। बस उस कॉम्पोजिशन और उस आवाज़ का मेल होना चाहिए और वो मेल अच्छी तरह हो, उसकी वजह से हम लोग बहुत खुश हैं कि यहाँ पर मैं जुड़ा हूँ इनके साथ। और आप रजिस्टर कीजिए अपनी वॉइस को और बस अच्छे से अच्छे टैलेंट को अच्छे से अच्छा अच्छा ब्रेक मिलना बहुत ज़रूरी होता है। आज कंपटीशन बहुत है, लोग बहुत ज़्यादा हैं जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, लेकिन एक ज़रिया जब परफेक्ट तरीके से जुड़ जाता है और वो आवाज़ और वो संगीत का मिलन हो जाता है, तो उस टैलेंट को कामयाब होने के लिए, स्टार बनने के लिए बहुत बड़ा मौका और फ़ायदा हो सकता है, जो आज IDFC First Bank presents Big Golden Boy season 7 वो मौका आपको दे रही है। तो please register on www.bigfmindia.com/bgb। Salman भाई ने हमेशा नए टैलेंट को बहुत आगे लेके गए हैं। मैं एक सीरियल प्रोड्यूसर ही रह जाता अगर वो मुझे आगे नहीं लेके जाते, तो उन्होंने मुझे ब्रेक दिया। और कई बातें सलीम अंकल ने मुझे ये बात हमेशा कही है कि भाई आपको जब प्लेटफॉर्म मिला है तो आपको भी आगे लेके जाना चाहिए, और वही हम कोशिश करते हैं ऑन अ रेगुलर बेसिस कि भाई कोई भी आवाज़ अगर हमारे कॉम्पोजिशन को सूट कर रही है तो वो छोटी है बड़ी है, वो ना सोचकर हम उन्हें आगे लेके जाएं। हाँ, ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको एक सुपरस्टार आवाज़ की अपने कॉम्पोजिशन की ज़रूरत है तो आप मत लीजिए। ऑफकोर्स उसको जब जिस कॉम्पोजिशन की जो डिमांड है, कभी कभी एक कॉम्पोजिशन की डिमांड होती है कि सुपरस्टार सिंगर ही चाहिए तो लेना चाहिए, वहाँ न्यू कमर नहीं लेना चाहिए। और जिस कॉम्पोजिशन की डिमांड एक न्यू कमर है उसमें न्यू कमर लेना चाहिए, चाहे वो न्यू कमर कहीं से भी आता हो। वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी क्रिएटिविटी ये डिफाइन करे कि आपका सिंगर कौन होगा। यही चीज़ मैंने उनसे सीखी है और यही चीज़ मैं बार बार अप्लाई करता हूँ, इसीलिए इतने नए लोगों को मौका दे सकता हूँ। और मेरी म्यूज़िक कंपनीज सारी भी मुझे सपोर्ट करती है, because वो गाने को राइट नहीं होंगे तो गाना भी फ्लॉप हो जाएगा और उनकी करियर भी। गाने के लिए जो वो राइट होंगे उन्हीं को करेक्ट सिलेक्शन करके आपको वो गाना देना है जिससे वो आगे बढ़े, ताकि सबको फ़ायदा हो।
बॉलीवुड गॉसिप में फिलहाल इतना ही। कल फिर मिलते हैं फिल्म इंडस्ट्री के खट्टे मीठे खबरों के साथ। अलविदा।